नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Talkistaan में। और आज बहुत समय बाद एक वीडियो लेके हम लोग आए हैं, क्योंकि यहाँ पर एक आपको बहुत ख़ास चीज़ दिखाएंगे। क्या आपको शौक़ है कैंपिंग का, एडवेंचरस स्पोर्ट का, और आप Kanpur में रहते हैं तो शायद आपको ये लगता होगा कि Kanpur में है तो कहीं बाहर जाना पड़ेगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। आ, एक जगह Kanpur में ऐसी भी है जहां पर आप आराम से आ सकते हैं, कैंपिंग कर सकते हैं और इसके साथ ही साथ यहां पे पूरा एंजॉयमेंट कर सकते हैं। और अगर वो जगह कौन सी है अगर आप देखना चाहते हैं तो मैं आपको बताता हूँ। आप मेरे पीछे देख सकते हैं, ये है Flying Elephant. Flying Elephant वो जगह है जो कि Kanpur के बिठूर में है और बहुत शानदार जगह है। अगर आपको अपने दोस्तों के साथ या फैमिली के साथ आना है और आप यहाँ पर आके फुल टू इंजॉयमेंट करना चाहते हैं तो उसके लिए ये जगह है। और यहाँ पर क्या-क्या है ये हम आपको अब दिखाते हैं। तो चलिए यहाँ पे शुरुआत करते हैं आपको दिखाने से। तो अगर हम लोग Flying Elephant की बात करें तो यहाँ पर बहुत सारे एडवेंचरस स्पोर्ट हैं जो कि आप यहाँ पे कर सकते हैं। ज़्यादातर आपने देखा होगा कि इस तरह के स्पोर्ट्स जो होते हैं वो, आ, या तो जैसे सेना वगैरह के लोग करते हैं, पुलिस के लोग करते हैं, और या फिर ऐसे ही कैंपिंग साइट्स होती है जहाँ पर रहते हैं। तो आप देख सकते हैं कि वो सारी चीज़ें यहाँ पर बनी हुई हैं। यहाँ पर आप आराम से आ सकते हैं और बहुत ही अच्छी जगह है, शानदार है, खुला हुआ है। अगर आपको यहाँ पर म्यूज़िक का शौक़ है, अगर आपको dance वगैरह करना है तो उसके लिए यहाँ पर डीजे भी मौजूद है, आप वो भी कर सकते हैं। और इसके साथ ही साथ यहाँ पर अगर आपको आराम करना हो तो उसके लिए भी यहाँ पर सब इंतज़ाम है। आप यहाँ पर चिल करिए और ख़ासकर अगर आप जाड़ों में आते हैं तब तो और भी ज़्यादा मज़ेदार है, क्योंकि ये जो camping site है ये Flying Elephant के नाम से है और जाड़ों में ही खुलती है। और इसके साथ साथ कुछ ऐसी चीज़ें होंगी जैसे, अ, बबल बॉल, जो कि आप लोगों ने शायद पहाड़ों पर इसका इस्तेमाल किया होगा, इसमें गए होंगे, तो वो सारी चीज़ें हैं। अगर आपको निशा-, निशानेबाजी का शौक़ है, अगर आप निशाना लगाना चाहते हैं तो उसके लिए भी यहाँ पर है, तीरंदाजी वाली चीज़ें हैं यहाँ पे, इसके साथ साथ गन है जिससे कि आप निशाना लगा सकते हैं। और इसके अलावा बहुत सारे ऐसे झूले हैं, मतलब एक एडवेंचर स्पोर्ट्स हैं, झूले तो नहीं कहेंगे लेकिन एडवेंचर स्पोर्ट्स है जो कि आप यहाँ पर आराम से कर सकते हैं, अपने फैमिली के साथ, बच्चों के साथ आ सकते हैं, दोस्तों के साथ आ सकते हैं और यहाँ पर वो सारी चीज़ें कर सकते हैं। अगर इसके अलावा हम बात करें तो अगर आपको नाइट आउट करनी है यहाँ पर तो उसके लिए यहाँ पर कैंप्स भी बने हुए हैं, वो कैंप भी हम आपको दिखाएंगे। तो वो कैंप जो हैं ये यहाँ पर कई सारे हैं, टेंट बने हुए हैं एक्चुअली। यहाँ पे कैंपिंग आप कर सकते हैं, टेंट में रह सकते हैं, उसके अलग-अलग चार्जेस हैं और वो चार्जेस पे करके आप यहाँ पर अपनी फैमिली के साथ स्टे भी कर सकते हैं। तो देखिए कितनी शानदार जगह है।
और जो सबसे बढ़िया बात है यहाँ पर, अगर आपको, आपने देखा होगा रोप वे जो एक तरफ से दूसरी तरफ जाते हैं, तो देखिए वो रोप वे भी बना हुआ है। और जैसे कि मेरी आवाज़ आपको आ रही है, साथ में मैं भी आपको दिख रहा हूँ <laughs> रोप वे पर पूरा एंजॉयमेंट करते हुए, तो वो भी यहाँ पर मौजूद है और इसका आनंद ज़रूर लीजिएगा। बहुत ही रीज़नेबल चार्जेस हैं यहाँ पर। तो यहाँ पे जो भी केयर टेकर हैं, मानवीर भाई हैं, हम उनसे आपकी बात कराएंगे। हमारे साथ मानवीर भाई मौजूद हैं जो कि यहाँ पर सब देख रेख करते हैं। आपको जितने भी स्पोर्ट्स कराना है, जो भी इंतज़ाम करना है, वो मानवीर भाई करेंगे। तो मानवीर भाई, सबसे पहले ये बताइए यहाँ पर कितनी चीज़ें हैं, क्या-क्या है और उनके चार्जेस क्या हैं?
सर यहाँ पे हमारी बहुत सारी एडवेंचर एक्टिविटीज़ है एंड कुछ रोप ऑब्स्टिकल्स हैं, प्लस जॉर्बिंग बॉल है, वाटर वाटर जॉर्बिंग रोलर है और बाकी हमारे कुछ टीम गेम्स होते हैं यहाँ पे। आप जैसे बर्थडे party वगैरह या किटी party वगैरह करते हैं तो कुछ ब्रेन टीजर्स होते हैं, कुछ टीम बिल्डिंग गेम्स वगैरह जो हम लोग ऑर्गेनाइज करते हैं। बहुत सारे गेम्स होते हैं। बाकी हमारे पास जो मेन एक्टिविटीज़ हमारी है, ये जो आपको सामने जो दिख रही है, ये टू वायर्स जो दिख रही है, ये हमारी 120 मीटर लॉन्ग जिप लाइन है एंड वो जो कलरफुल वॉल दिख रही है वो क्लाइंबिंग वॉल है एंड उसके बैक साइड जो है वो रैपलिंग वॉल है। बाकी हमारे पास ये आप जो देख रहे हैं, ये जो नेट बना हुआ है टायर्स का, ये मल्टीपल नेट है। और बाकी ये जो छोटे छोटे ब्रिजेस दिख रहे हैं, ये किड जोन है जो छोटे बच्चों के लिए होता है, सात साल से नीचे के जो बच्चे होते हैं उनके लिए ये छोटा है। बाकी जो आपको ये आगे जो टॉप ब्रिजेस दिख रहे हैं, ये सारे बड़े बच्चों के लिए और एडल्ट्स के लिए होते हैं।
अच्छा मानवीर भाई, अगर हम चार्जेस की बात करें यहाँ पे, तो क्या चार्जेस होते हैं जिनको आके सिर्फ यहाँ पे देखना है या फिर जिनको एडवेंचर स्पोर्ट्स करने हैं उनके लिए?
यहाँ पे सर जो चार्जेस होते हैं, जो नौ साल से ऊपर के बच्चे होते हैं उनका फोर हंड्रेड है और जो नौ साल से नीचे होते हैं उनका थ्री हंड्रेड है और जो कोई एक्टिविटी नहीं करता है सर वहाँ उनका हंड्रेड रुपीज़ एंट्री चार्जेस है।
अच्छा, यहाँ पर जो भी मानवीर भाई आए, अगर कुछ खाना पीना चाहे, लंच डिनर करना चाहे, तो क्या उसका इंतज़ाम है, उसके भी चार्जेस हैं?
हाँ सर, अगर आप पहले से आप बुकिंग करवा लेते तो हमारे पास सब चीज़ हम लोग अवेलेबल करवा देते, मगर अगर आप तुरंत कुछ चीज़ मांगते हैं तो हमारे पास जो पॉसिबल हो पाता है वो हम लोग करवा लेते हैं। जैसे मैगी हो गया, पकौड़े हो गया, हाँ फ्रेंच फ्राइज हो गया, चाय कॉफ़ी ये।
अच्छा मनवीर भाई, यहाँ पे हमने देखा कि टेंट भी हैं, बहुत खूबसूरत टेंट लगे हुए हैं, तो क्या अगर किसी को नाइट स्टे करना हो फैमिली के साथ, दोस्तों के साथ, तो फिर क्या उसके भी चार्जेस हैं?
यस सर, यहाँ पे अभी आज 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 शाम को ही हमारे पास एक फैमिली आई थी लखनऊ से, उन्होंने नाइट स्टे किया है यहाँ पे। वो थर्टीन पीपल्स थे, वो नाइट स्टे करके गए हैं। आप देख रहे हैं ये सामने जो टेंट लगे हुए हैं, इसका चार्जेस सर फिफ्टीन हंड्रेड हमने रखा है पर हेड, जो कि आप इवनिंग में तीन बजे के आसपास आप यहाँ पे आ जाइए, दो तीन घंटे आप यहाँ पे एडवेंचर एक्टिविटीज़ कर लीजिए। उसके बाद शाम का आपका टी स्नैक्स होगा, जैसे चाय, पकोड़े, फ्रेंच फ्राइज वगैरह। और उसके बाद आपका शाम को अगर आप कुछ और ऑर्डर करना चाहते हैं सर, जैसे बारबेक्यू करना चाहते हैं या इवनिंग स्नैक्स कुछ बनवाना चाहते वो आप जैसे आपकी रिक्वायरमेंट होगी वैसे बन जाएगा। और बॉन फायर वगैरह होता है हमारे यहाँ पे, और नाइट में बॉन फायर गेम्स वगैरह जैसे होते हैं वो सब लोग हम लोग ऑर्गेनाइज करते हैं। और शाम को फिर डिनर हो जाएगा आपका। डिनर आपका नाइन नाइन थर्टी तक डिनर हो जाता है। उसके बाद दो तीन घंटे आप आराम से यहाँ पे बॉन फायर पे बैठ के अंताक्षरी गेम्स वगैरह खेल सकते हैं। और फिर हम लोग अगली मॉर्निंग में मॉर्निंग में आपको सिक्स सिक्स थर्टी को आपको बैकअप टी टी मिल जाएगी। उसके बाद सेवन ओ क्लॉक आप यहाँ पे गाँव के पास खेतों में जाके मॉर्निंग वॉक कर सकते हैं। और आपको भी यहाँ पे जो विलेज है, गाजीपुर विलेज, उसमें आपको सराउंडिंग, उसके सराउंडिंग आपको वॉक करवाया जा सकता है और काफ़ी अच्छा दृश्य होता है यहाँ पे।
और ब्रेकफास्ट भी होता है सुबह का?
ब्रेकफास्ट, सुबह का ब्रेकफास्ट भी उसमें इंक्लूड होता है सर, जैसे आपका आलू पराठा हो गया, दही और सैंडविचेस, ये सब चीज़ आपका पूरा एक पैक मील हाँ पैकेज होता है।
हम्म। पैकेज होता है इसमें। यह है Flying Elephant और जिसके बारे में मनवीर भाई ने सब कुछ बताया। और मेरी राय रहेगी अगर आप Kanpur में हैं, Kanpur के आसपास भी हैं, तो एक बार इस जगह पे ज़रूर आइएगा, क्योंकि बहुत ही शानदार जगह है, बहुत कोऑपरेटिव स्टाफ है यहाँ पे। आपको कोई भी चीज़ की ज़रूरत होगी तो जितना पॉसिबल हो सकेगा वो सब यहाँ पर इंतज़ाम किया जाएगा। बहुत अच्छे से आपको एडवेंचर गेम्स कराए जाएंगे। अगर आप रुकना चाहें, शानदार खाना है यहाँ पर, उसकी भी कोई दिक्कत नहीं है। तो एक बार चाहे अपने परिवार के साथ और चाहे दोस्तों के साथ, लेकिन एक बार ज़रूर आइएगा Flying Elephant Kanpur में। चलिए फिर तब तक अगले वीडियो के लिए आपसे इजाज़त देते हैं। नमस्कार।